आज मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल विकास मैं समझाने जा रहा हूं एक योग की इंपोर्डेंस योग बहुत कॉमन वर्ड दुनिया में बहुत जारा अच्छिसकी इंपोर्डेंस बढ़ रही है लेकिन आज भी जो इंडिया का यूथ है जो इंडिया की मेजोरेटी है वह यूथ योग को अपना नहीं पाई है और यह दुरभाग्य है इस पर मुझे बहुत दुख है कि इतना अच्छा ग्यान इंडिया ने दुनिया को सिखाया आज हजारों करोड़ों रोपे का व्यापार दुनिया हम योग के लिए हो रहा है योग सिखाने के लिए सबसे पहला जो इंपोर्टेंस है योग का वह मेडिटेशन मेडिटेशन ही वह कारण है जिसकी वजह से एक भीड में से व्यक्ति निकलता है और उस भीड का कारण मनता है जैसे मार्ग जुकबग जैसे लोग आप जानते होंगे या फर आपने पढ़ेंगे तो आपको पता अजड़ा ध्यान देपाएंगे आपका अच्छा होगा अगर आप की पावर सही रहेंगि मेंटल अफट इसलेंगे आप अगर आपका डिप्रेशन नहीं होगा है तो आपका भीडियशन नहीं होगा को प्लूरा होगा तो आपका बिमारियां जैसे गडियोब श्रंस ये योग में कई elements हैं और योग का फायदा एक और है relationship क्योंकि आपके आसपास के positive vibrations होते हैं जब आप गुस्ता नहीं करते हैं आपके relationship में तकड़ाव कम होते हैं बेसिकली अच्छ relationship होते हैं अगर हम योग की बात करें student के लिए तो एक student के लिए योग वरदान है जोकि student का सबसे main aim होता है focused रहना जोकि meditation help करता है अगर बात करने कोई और profession की जैसे journalist एक profession है journalist में एक journalist को 24 घंटे active रहना होता है और कई बार तो वह सो भी नहीं पाता कई बार उसे बहुत जादा भागा दोड़ी करना पड़ती है जिसमें योग उसकी help कर सकता है कैसे मैं आपको बताता हू क्योंकि जब आप regular योग करते हैं तो आपकी body इतनी flexible हो जाती है कि आपको कमर में जल्दी दर्द नहीं होता कमर में या हाथ पेरों में अकड़ाना को जल्दी नहीं होती सर्वाइकल की problem नहीं होती आप अगर एक जगह पर बैटे हुए हैं तो वैसे सर्वाइकल की problem हो सकत है अगर आप योग नहीं करते और अगर आप लॉस को नहीं चैल पाएंगे तो आप में हिम्मत ही नहीं होगी कि मैं अगली बार इसके ले पाऊं तो बिसिकली जो लोग करते हैं उनका सक्सेस होना तहे या यह कहूं कि सक्सेस के लिए योग बहुत जरूरी है अब दूसरा एलिमेंट एक्सरसाइज याने व्यायाम बहुत सारे लोग कहेंगे कि व्यायाम रॉनिंग से भी हो सकता है वह सही है लेकिन अगर आप टेक्नीक के साथ योग करते हैं योग का मतलब है टेक्नीक के साथ एक्सरसाइज करना तो फिर अफेक्ट अलग वरता है जैसे जब होता है शवासन जब आप शवासन करते हैं तो आपको बॉड़ी को एक रिलेक्स मिलता है जिसको कई बार हम डैथ बैड बोलते हैं अगर आप कुछ महान लोगों की बात पढ़ेंगे कि सोय कैसे तो उसमें वह कहेंगे कि अपनी बैड को डैथ बैड समझो तो उसी सेम फॉ कम होते हैं एक और आसन होता है भुजंगासन भुजंगासन मैंने इसलिए मेंचिन किया एक्चली है तो बहुत सारे आसन और भुजंगासन की स्पेशलिटी यह है कि जो आपके बैड बोन है वो उसमें रिवर्स जादी है जनरली हम लोग जुक कर काम करते हैं तो हमारी कमर देता है हाइड बढ़ाने में बेनिफट देता है और भी योग में इतने आसन है कि वीडियो भी कम पड़ जाएंगी अगर आपने वन आवर टू आवर त्री आवर की वीडियो बनाऊगा तो वह भी कम पड़ जाएगी योग में एक और एलीमेंट आता है एक्यूबंचर होता है जो हमारे हतेलिया होती है उसमें 28 से 29 पॉइंट होती है तो अब जब आप जोड़ से क्लैपिंग करेंगे तो वह सब पॉइंट एक्टिवेट होंगी और आपकी बॉड़ी में जो जो प्रोसेस होनी चाहिए वह अच्छे से होंगी लेकिन आपको क्लैपिंग इतनी उसका में मोटेव यह भी होता है कि बॉड़ी का एक्यूपंचर हो कि किसी पुजा के भाने या किसी exercise के बाहने ही बॉड़ी का एक्यूपंचर हो जाए एक लास्ट अलिमेंट में आपको बताने चाहोंगा वह प्रेयर जनरल्ली यह तब होता है जब आपको अच्छी फीलि हो यह संस्कृत के मंत्र होते हैं तो इसका एक अलगी अफेक्ट होता है उपर सारे लोगों की फीलिंग एक सेम और पवित्र फीलिंग होती है तो आपके माइंड में कुछ पॉजिटिव विचार आते हैं और सोबह सोबह जब आप सब्सक्राइश के बीच में बैटेंगे तो पूरे दिन की नेगेटिविटी की विचेलने की पावर आपको उस प्रेयर से मिलें से आपका मन साफ भी होदा है और मन साफ होगा तो आपके रिलेसिंट वुजए वो इनडिरेक्ट ली मींश आपको नहीं दिखेगा यह सब आक लिए दिखने वाली चीज़े नहीं हैं लेकिन अफेक्ट करती हैं कहीं नहीं जो लोग आपके आसपास रहेंगे उसमें आपको अफेक्ट देखेगा कि आपके पॉजिटिव वैब्रेशन की वज़े से आपके रिलेशन्स हो दर रहे मतलब एक इंटेंजिबल पावर होंगी तो डेफिनेटली अब जो मूर की होगा वो योग नहीं करेगा कोई यह लग रहा हो योग में हम एक्सपेंस करेंगी नहीं खर्चा करेंगी नहीं तो मैं आपको एक गुड नियूस देता हूँ हमारे इंडिया में बहुत सारे ऐसे और्गनाइजिशन्स हैं जो कि आपको घर तक फ्री में योग पहुचाते हैं घर तक वा इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आपको नजदी की पार्क में अगर आप जाईए आप मॉर्णिंग में जाईएगा तो हो सकता हैं बहुत सारे लोग योग कर रहे हूँ या फर एक फेमस और्गनाइजिशन है इंडिया योग संस्थान जोकि फ्री में योग की एजुकेशन बहुत अच्छी देते हैं तो आप अपने पार लाइक करें अगर आपको वीडियो पसंद आई हो सब्सक्राइब करें हमसे जोड़े नेने के लिए नोटिविकेशन अन करने के लिए बैन आइकन प्लिक करें ताकि